hello traders, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। आज हम लोग जिस पे चर्चा करने वाले हैं, dividend announcement करने वाला हूं मैं, जिससे आप सभी को मुनाफा होने वाला है। देखिए इधर मैंने जितनी भी companiyan मेंशन कर रखी है लोगों के साथ, उन सभी का मैं dividend आज बताने वाला हूं आपको बारी-बारी से। तो आ, जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट मिस ना हो। ठीक है, देखिए मेरे चैनल पे एक गिव अवे भी चल रहा है, उसमें भी पार्टिसिपेट करिए आप लोग, ताकि आप में से किसी एक व्यूअर को मिल सके आईफोन 11। ठीक है, चलिए पहले जान लेते हैं कि क्या होता है dividend, कैसे ये हम Traders को benefit करेगा। देखिए dividend जो होते हैं वो कंपनी प्रोवाइड करती है अपने इन्वेस्टर को और अट्रैक्ट करने के लिए। ठीक है, तो वो पर शेयर कुछ ना कुछ प्राइस प्रोवाइड करती है, जैसे एक, एक रुपये बढ़ा दिए, दस रुपये बढ़ा दिए, उस तरीके से प्रॉफिट होता है। अगर आप शेयर पहले दो दिन पहले बाई कर लेंगे तो उस पर आपको dividend मिल जाता है, वो आपको पे नहीं करना पड़ता, वो लोग कंपनी खुद ही आपको एक्स्ट्रा रुपीस देती है ताकि ज़्यादा डिमांड बढ़े उसके स्टॉक की। तो चलिए दोस्तों, जो पहला स्टॉक है उसका नाम है सीसीएल प्रोडक्ट इंडिया लिमिटेड। देखिए इसका अनाउंस हुआ है दो रुपये पर शेयर पे मिलेंगे आपको, एक्सपायरी जो है वो 28 October को है। और देखिए जो लोग ये समझ रहे हैं कि ये हमको नहीं मिलेगा, हमने मिस कर दिया है, तो अभी भी देखिए आज 22 तारीख है। ठीक है, अभी भी आप अगर बाई करते हैं तो आपको इसमें काफ़ी दिन मिल जाएंगे, छः दिन का गैप है। ठीक है, दो दिन पहले अगर आप बाई करते हैं तो आपको dividend मिलता है किसी भी कंपनी से। चलिए अगले शेयर के बारे में जान लेते हैं। तो अगला जो है सेस्कैन टेक्नोलॉजी लिमिटेड है, जो इसका dividend अनाउंस हुआ है दस रुपये पर शेयर। ठीक है, इसकी भी जो एक्सपायरी है वो 28 October 2020 को आने वाली है। तो इसको भी अगर आप कल बाई कर लेते हैं या मंडे को बाई कर लेते हैं तो आपको ज़रूर से मिलेगा हर शेयर के ऊपर। ठीक है, आइए अगली कंपनी के बारे में जान लेते हैं, हिंदुस्तान यूनिलीवर। इसमें देखिए चौदह रुपये पर शेयर पे मिल रहा है, इसकी भी एक्सपायरी 28 October 2020 को है। आइए अगले शेयर के बारे में देख लेते हैं। देखिए कोलगेट पॉलीमर लिमिटेड जो है उसमें अट्ठारह रुपये पर शेयर पे मिल रहा है, तो ठीक है, अच्छी खासी अमाउंट है। ठीक है, और इसका एक्सपायरी डेट 29 October को है, मतलब आपको तीन दिन अभी भी मौके मिल जाते हैं, अगर आप बाई करते हैं तब भी इस पे आपको dividend मिल जाएगा आराम से। चलिए अगले शेयर के बारे में देख लेते हैं। तो सागर सीमेंट पे दो रुपये पर शेयर पे मिल रहा है dividend. ठीक है, इसकी एक्सपायरी तीन Nov को है, तो आपके पास अच्छा खासा टाइम है, इसमें कोई जल्दी करने की जरूरत नहीं है। आप चाहें तो, अ, कोलगेट का सेल करने के बाद वापस से इसमें बाई कर सकते हैं, क्योंकि इस, इसकी एक्सपायरी तीन Nov को है। ये अगले वाले को जान लेते हैं। तो देखिए अगला जो है क्राइसिल है, उसका अनाउंसमेंट हुआ है कि वो लोग सेवन रुपये पर शेयर देने वाले हैं और इसकी एक्सपायरी उससे भी लेट है, सेवन Nov 2020 का। तो इसमें भी आप खरीद सकते हैं और मूवमेंट कर सकते हैं, आपका प्रॉफिट जरूर होगा। और अगला जो शेयर है वो एल टी इन्फोटेक है, ठीक है। देखिए इसमें जो प्रोवाइड कर रहे हैं dividend, ये लोग पंद्रह रुपये पर शेयर कर रहे हैं और इसकी एक्सपायरी सत्ताईस October 2020 को है, तो इसमें आपको जल्दी मूवमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। आइए अगले शेयर के बारे में जान लेते हैं। देखिए अगला शेयर जो है वो हिंदुस्तान जिंक है, जिसके ऊपर इक्कीस रुपये तीस पैसे का dividend मिल रहा है, मान रहे हो आप। और इसका अभी प्राइस पता कितना चल रहा है, बस दो सौ अड़तीस रुपये। तो इस पे भी आपको बहुत अच्छी मूवमेंट मिल सकती है अगर आप इसको बाई कर लेते हैं अभी कल फ्राइडे के दिन ही, ठीक है, या मंडे के दिन ही, तो आपको इस पे बहुत अच्छा मौका मिल सकता है, आपको अच्छा खासा dividend का प्रॉफिट मिल जाएगा। अगला जो शेयर है वो जीजीएम है, ठीक है। देखिए इस पे एक रुपये पर शेयर पे मिल रहा है और इसकी भी एक्सपायरी 28 October को है, ठीक है। तो ये थे मेरे तरफ से आपके लिए dividend announcement. आप आशा करता हूँ आप इसमें जरूर खरीदारी करेंगे और आपका मुनाफा होगा। Thanks for watching this video. अगर आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा।